Hello and welcome you all, मैं हूं Dhananjay. उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। अगर आप जियोपॉलिटिकली USA को समझना चाहें तो आप कुछ इस तरीके से समझ सकते हैं कि अगर किसी भी तरीके से आपके देश का रिलेशन यूएस के साथ अच्छा नहीं है तो आप मल्टीपल सैंक्शंस को अट्रैक्ट करते हैं और पॉसिबिलिटी काफी हाई है कि ग्लोबली आपके देश को कुछ इस तरीके से दिखाया जाएगा जैसे कि आपके देश में ह्यूमन राइट वायलेशंस होते हैं। और वहीं पे अगर किसी भी कारण से आपके देश का रिलेशन यूएस के साथ अच्छा होगा तो आपके देश का मोर और लेस वही हाल होगा जो आज की डेट में Pakistan का हो रखा है। रिसेंटली IMF ने Pakistan को 1.1 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का लोन अप्रूव किया और कहने की जरूरत नहीं है कि इसके पीछे USA का बहुत ही स्ट्रॉन्ग बैकिंग था। तो इन अ वे हम ये समझ सकते हैं कि USA Pakistan को सिर्फ और सिर्फ जिंदा रखना चाहता है। और अगर आप इस चीज को बहुत ही न्यूट्रल तरीके से देखेंगे तो आपको मालूम पड़ेगा कि इसके पीछे कसूर यूएस का तो बिल्कुल भी नहीं है। कहीं ना कहीं जो रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है वो Pakistan के लीडर्स का बनता है। जब से Pakistan भारत से अलग हुआ तब से इनका जो फॉरेन पॉलिसी था वो मोर और लेस USA डिसाइड करता हुआ आया। इस वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले आपको मेरा एफर्ट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक एंड शेयर करें। और अगर आपके पास मेरे लिए कोई सजेशन है तो मुझे ईमेल करके बता सकते हैं। ये 30 अप्रैल का आर्टिकल है जहां पे ये बताया गया कि 1.1 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का IMF ने लोन अप्रूव कर दिया है Pakistan को। और पिछले साल IMF ने यह फैसला लिया था जहां पे उन्होंने कहा था कि वो 3 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का लोन देंगे Pakistan को। तो इसी 3 बिलियन लोन का ये आखिरी हिस्सा था। कहने का मतलब है कि इस 3 बिलियन को 3 हिस्सों में डिवाइड कर दिया गया था। अब नॉर्मली क्या होता है कि IMF उसी देश को लोन देता है जो देश कुछ इंप्रूवमेंट दिखाता है अपने पॉलिटिकल स्फेयर में और इकोनॉमिक स्फेयर में। तो जब से अगर आप Pakistan को फॉलो करेंगे या सिंस जब से ये भारत से अलग हुआ तब से इनके पास इनका कोई भी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं रहा, क्योंकि कभी भी इनका इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी नहीं रहा तो उसका जो असर है वो कहीं ना कहीं इनके डोमेस्टिक पॉलिटिक्स में भी दिखा। तो इस चीज को समझिए, जब आपके देश का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट ना हो, जब आपके देश का इंटरनल पॉलिटिक्स बैडली इंपैक्टेड हो, तो आपके देश में कौन ही इन्वेस्टमेंट करेगा। तो अगर आपके देश में कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा तो डेफिनेटली इसका जो असर है वो इकोनॉमिक स्फेयर पे दिखेगा ही दिखेगा। इन सब चीजों को देखने के बावजूद Pakistan को कॉन्टिन्यूअसली लोन दिया जाता है IMF के द्वारा। भले यहाँ पे IMF का नाम इस्तेमाल होता है, लेकिन इसके पीछे यूएस का बैकिंग के बिना IMF कभी भी लोन अप्रूव नहीं करेगा। ये IMF का ये आर्टिकल है जहां पे आप देख सकते हैं जुलाई 2023 में IMF के executive board ने ये अप्रूव किया था कि Pakistan को 3 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का लोन दिया जाएगा। अब मोर और लेस Pakistan जो एज एन कंट्री है वो USA का एक मिलिट्री बेस है। जब भी एशिया में यूएस को अपने मिलिट्री को उतारना होता है या किसी भी तरीके से उनको डोमिनेंस दिखाना होता है तो वो Pakistan का इस्तेमाल करते हैं और बदले में कुछ ऐसे ही छोटे मोटे Pakistan को लोन दे दिया जाता है, जो कि उस वक्त के जो लीडर्स होते हैं वो लोन का इस्तेमाल अपने हिसाब से करते हैं और फिर जब उनका ऑलमोस्ट टेन्योर पूरा हो जाता है तो वो गल्फ कंट्रीज को निकल जाते हैं। एज अ रिजल्ट क्या होता है कि जो कॉमन सिविलियंस होते हैं Pakistan के उनको भुगतना पड़ता है। उसके बाद साल 2023 इंपॉर्टेंट दो कारणों से भी हो जाता है। एक तो सबसे पहला रशिया यूक्रेन का वॉर, जहां पे ऑलमोस्ट सारे के सारे जो यूरोपियन कंट्रीज है वो यूक्रेन को सपोर्ट कर रहे हैं। तो वॉर में एक चीज का जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है वो होता है मिसाइल्स का। क्योंकि Pakistan अभी किसी भी तरीके से वॉर में नहीं है, इसलिए Pakistan के पास मिसाइल्स के स्टॉक पड़े हुए थे। इसीलिए USA ने IMF के द्वारा कुछ लोन को दिलवाया Pakistan को और बदले में Pakistan से मिसाइल्स लेके यूक्रेन को दिलवाया। और उसके बाद अक्टूबर के महीने में जब से हमास और इसराइल के बीच में कॉन्फ्लिक्ट शुरू हुआ, उसके बाद भी Pakistan ने इसराइल को वेपन्स दिए। और बाय द वे ये दोनों इंफॉर्मेशन वेरीफाइड इंफॉर्मेशन है। जहां पे Pakistan ऑफिशियली कहता है कि वो इसराइल को एज एन कंट्री नहीं मानता है, वहीं दूसरी तरफ Pakistan इसराइल को वेपन बेचता है। वहीं अगर हम बात करें साल 2022 में, तो Pakistan में जून के महीने में एक मैसिव फ्लड आया था, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि कुछ 30 बिलियन अमेरिकन डॉलर्स का नुकसान हुआ है Pakistan को, इंफ्रास्ट्रक्चर, इकोनॉमी और ओवरऑल जो नुकसान हुआ है। लेकिन जो लोन दिया गया है IMF के द्वारा वो दिया गया है सिर्फ 3 बिलियन। तो ये भी काफी एक अच्छा एग्जाम्पल है जो कि आप समझ सकते हैं कि आपके देश को इम्पैक्ट हुआ है कम से कम 30 बिलियन का और आपको लोन मिला है 3 बिलियन का, जो कि कहीं पे भी स्टैंड नहीं करता है। तो ये जो 3 बिलियन का जो इस्तेमाल है वो यहाँ के लीडर्स करेंगे और करके यहाँ पे और इस पैसे का इस्तेमाल करके वो अपने अपने हिसाब से गल्फ कंट्रीज को निकल जाएंगे। एज ए रिजल्ट क्या होगा कि Pakistan एज एन कंट्री वो पहले भी डूबा हुआ था, वो आज भी डूबा रहेगा। और अगर इसी चीज को आप इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखेंगे तो हमारे लिए काफी अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि अगर Pakistan की इकॉनमी जैसे ही अच्छी होगी वो डेफिनेटली प्रॉक्सी वॉर में उतरेगा और जो भारत का इंटरनल मैटर है उसमें दखल अंदाजी देगा और वो डायरेक्टली कहीं ना कहीं अटैक करवाएगा हमारे कश्मीर घाटी में। उसके बाद साल 2022 के अप्रैल के महीने में उस वक्त Pakistan के प्राइम मिनिस्टर थे इमरान खान, इनके रिलेशन USA के साथ खराब हो जाते हैं। एज ए रिजल्ट ये होता है कि इनको किसी भी तरीके से Pakistan के प्राइम मिनिस्टर पोस्ट से इनको हटा दिया जाता है। हालांकि इमरान खान को प्राइम मिनिस्टर बनाने के पीछे भी USA का बहुत बड़ा रोल था। तो कहने का यहाँ पे ये मतलब है कि अगर किसी भी देश में, आपके देश में प्राइम मिनिस्टर कौन बनेंगे, प्रेसिडेंट कौन बनेंगे, अगर इस चीज का फैसला वहां के लोग नहीं करते हैं और इस चीज का फैसला कोई दूसरा देश करता है, तो इससे भी ये बताता है कि आपका देश कितना ही ज्यादा बिका हुआ है और कितना ज्यादा वोलेटाइल स्टेट में है। और जब इमरान खान को हटा, हटाया जाता है प्राइम मिनिस्टर पोस्ट से, तो इनके ऊपर बहुत सारे एलिगेशंस कह ले या एफआईआर दर्ज किया जाता है। एज ए रिजल्ट इनको जेल में भी डाला जाता है। जब इमरान खान को यह मालूम पड़ चुका था कि इनको प्राइम मिनिस्टर पोस्ट से हटा दिया जाएगा, तो इनके बहुत सारे स्टेटमेंट्स आने शुरू हो गए थे, जहां पे इन्होंने Pakistan के गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज किया था और कहा था कि जिस तरीके से यूएस अफगानिस्तान में अटैक कर रहा था, उसी टाइम पीरियड में Pakistan यूएस आर्मी को अपने देश में अलाउ करता है, यानी कि Pakistan में यूएस मिलिट्री का बेस बनाया जाता है। तो कहने का मतलब है कि यूएस मिलिट्री तो Pakistan से निकल गया, अफगानिस्तान से निकल गया, लेकिन उसके कारण क्या हुआ कि अफगानिस्तान और Pakistan के जो रिलेशन है वो ख़राब हो गए। तो इन सब एग्जाम्पल से भी एज एन इंडियन हम देख सकते हैं, समझ सकते हैं कि कभी भी किसी दूसरे देश के आर्मी को अपने देश में मिलिट्री बेस बनाने के लिए ना दें और कुछ भी हो जाए जो हमारे पड़ोसी मुल्क होते हैं उनसे हम कोशिश करें कि अगर किसी भी कारण से अगर रिश्ते हमारे ख़राब हैं तो हम डायरेक्टली उनसे बात करें, ना कि हम किसी थर्ड कंट्री को हम लाके इसमें इन्वॉल्व करें। जैसा कि मेजरली हम लोगों ने देखा है चाइना और भारत के केस में, जहाँ पे रिलेशन ख़राब है लेकिन फिर भी भारत कोशिश कर रहा है कि इस चीज़ को बायलैटरल तरीके से हैंडल किया जाए। तो इन अ वे अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि आज जो Pakistan का बुरा हाल है इसके पीछे सिर्फ और सिर्फ Pakistan के जो लीडर्स हैं यही रिस्पॉन्सिबल हैं। और जिस तरीके से Pakistan के गवर्नेंस में रिलीजन को मिक्स कर दिया गया, कहीं ना कहीं एक बहुत ही डेडली कॉम्बिनेशन बना दिया गया है गवर्नेंस और रिलीजन का, जिसका खामियाजा सिर्फ और सिर्फ Pakistan ही भुगत रहा। और यूएस समय दर समय अभी भी और इन फ्यूचर में भी Pakistan को कुछ ऐसे ही छोटे मोटे लोन दिया करेगा, जिससे कि Pakistan एज एन कंट्री को तो डेफिनेटली कोई फायदा नहीं होने वाला है, लेकिन वहां पे उस वक्त जो लीडर्स रहेंगे उनको फायदा होने वाला है। और जिसके कारण क्या होगा कि USA Pakistan को अपने हिसाब से इस्तेमाल करता रहेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफ़ी चाहूँगा। मैं चाहूँगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you, take care, good bye.